बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर अक्सर हमसे पूछते हैं कि सर youtube पे लाइव कैसे आया जाता है। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप youtube पे चैनल क्रिएट कर चुके हैं तो कैसे यहाँ पे लाइव आएंगे और ये सारा प्रोसेस मैं mobile के ज़रिए बताऊंगा, लाइव दिखाऊंगा। दोस्तों लाइव आने के लिए आपको दो काम करना होगा। सबसे पहला काम करना होगा कि youtube चैनल को वेरीफाई करना होगा। अगर आपने अभी तक अपने youtube चैनल को वेरीफाई नहीं किया है तो मेरे चैनल पर एक वीडियो मिल जाएगा कि कैसे youtube चैनल को वेरीफाई करते हैं, जा करके वो देख सकते हैं। दूसरा जो है एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होने चाहिए। तो दोनों काम अगर आप कर लेते हैं तो आप आसानी से अपने youtube चैनल पे लाइव आ सकते हैं। तो सारा यहाँ पे डिटेल्स मिलने वाला है स्टेप बाय स्टेप। मेरा नाम कमाल फारूक है, technical farooq चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Not fake only tech.
तो दोस्तों मैं आ गया हूँ अपने mobile स्क्रीन पे और यहाँ पे आपको सिंपल क्या करना है जिससे आप youtube पे लाइव आ जाए तो यहाँ पे आप स्टेप बाय स्टेप सीख सकते हैं। तो सिंपल दोस्तों मैं अपने mobile स्क्रीन पे हूँ और अब मैं चलता हूँ youtube पे। जैसे दोस्तों youtube ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने एक इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे सिंपल आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Go live का एक ऑप्शन है, सिंपल इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे Go live पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इंटरफेस आ जाएगा। आपका वीडियो लाइव होने के लिए जो टाइटल है, जिस टॉपिक से रिलेटेड आप यहाँ पे लाइव आने वाले हैं, उसका यहाँ पे टाइटल आपको लिखना है। तो मैं यहाँ पे डेमो दे रहा हूँ, आपको सिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से, जो टाइटल देना चाहते हैं दे दें। मैं यहाँ पे डेमो देना चाहता हूँ तो सिंपल मैंने डेमो लिख दिया। पब्लिक वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी पब्लिक है और अनलिस्ट है आप यहाँ पे शो कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट लाइव जाना चाहते हैं तो पब्लिक पे क्लिक कर दीजिए और अनलिस्ट पे जाना चाहते हैं यानी कि आप बाद में अपने लाइव को दिखाना चाहते हैं तो सिंपल आप अनलिस्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे पब्लिक रहने देता हूँ। पब्लिक के बाद से नीचे जाएंगे लोकेशन, तो लोकेशन के आगे प्लस का जो आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है और अपने हिसाब से कोई भी लोकेशन चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इंडिया चूज़ कर लेता हूँ। इंडिया चूज़ करने के बाद से नीचे जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं not it's not made for kids है और यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। अगर आपका वीडियो, आपका लाइव 18 साल से कम के लिए है तो आपको यस करना है और 18 साल से ज़्यादा के लिए है उसके लिए आपको नो करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे जाते हैं तो More options का एक आइकन शो हो जाता है, आपको More options पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद से आपको यहाँ पे मिल जाता है शेड्यूल फॉर लेटर। जी हाँ दोस्तों, आप अपने लाइफ को कब दिखाना चाहते हैं? अगर अभी दिखाना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो अगर आप कल परसों में दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको सिंपल शेड्यूल पे क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने मंथ आ जाएगा और आगे में डेट ये टाइमिंग आ जाएगा। तो सिंपल अगर आप नवंबर पे क्लिक करते हैं यानी कि मंथ पे क्लिक करते हैं तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे शेड्यूल चेक कर सकते हैं, लगा सकते हैं, शेड्यूल डेट डाल सकते हैं और यहाँ पे आप ओके कर सकते हैं। और यहाँ पे टाइमिंग की जहाँ तक बात है तो टाइमिंग पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइमिंग जो है वो चूज़ कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे यहाँ पे शेड्यूल पे क्लिक नहीं करना है, आपको यहाँ पे मैं सारा स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, तो अच्छे तरीके से आप समझ लीजिए। अब यहाँ पे एडवांस सेटिंग पे जाते हैं तो एडवांस सेटिंग पे आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाता है, अलाउ चार्ट का, और यहाँ पे मेंबर्स ओनली के लिए लाइव है, और यहाँ पे इनेबल monetization है। तो इस पे भी आपको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है। अगर आप शेड्यूल पे अपने लाइव को रखते हैं तब आप यहाँ पे अलाउ चैट को ऑफ कर दीजिए, नहीं तो एडवांस सेटिंग को छेड़छाड़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं बैक जाता हूँ, बैक जाने के बाद से नीचे जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट का ऑप्शन, तो मुझे सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने यहाँ पे फ्रंट कैमरा जो है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे एक फ़ोटो क्लिक कर लेगा थंबनेल के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा फ़ोटो जो है एक क्लिक हो गया और यहाँ पे मैं इसमें एडिट करना चाहता हूँ तो ऊपर पेन का आइकन है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग मिल जाता है, एडिट सेटिंग मिल जाता है, रीटेक थंबनेल मिल जाता है। अगर आपका फ़ोटो ख़राब हो गया, थंबनेल ख़राब हो गया तो आप रीटेक कर सकते हैं, बार बार ये जो है आपको एक क्लिक करके दे देगा, यानी कि एक फ़ोटो क्लिक करके दे देगा। अब यहाँ पे अगर आपने ऑलरेडी थंबनेल पहले से बनाया हुआ है और उसे अपने लाइव में दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे अपलोड थंबनेल पे क्लिक कर देंगे, नीचे वाला यानी कि तीसरे नंबर के आइकन पे। जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने थंबनेल आ जाएगा, यानी कि आपका गैलरी ओपन हो जाएगा और आप अपने गैलरी में से कोई भी थंबनेल जो है वो चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से थंबनेल कर सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं Go live का ऑप्शन है। तो सिंपल दोस्तों मैं Go live पे क्लिक करता हूँ और जैसे दोस्तों यहाँ पे Go live पे क्लिक करेंगे तो मेरा जो है लाइव के लिए सारा चीज़ ओके हो गया, स्टेप बाय स्टेप मैंने बता दिया है और 30 सेकंड लगता है, 30 सेकंड के बाद से आप यहाँ पे लाइव हो सकते हैं। तो फिलहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें बताइए कमेंट्स करके।